दुनिया में बहुत भूतिया जगा है आज हम भरत के सबसे भूतिया जगा भांगर को एक्स्प्लोर करने वाले हैं रादोस्तान में भांगर पहले एक फालता फूलता सहर हुआ गरता था लेकिन समाई ने इस जगा को इस तरह बदला की आप एक एबांडेट सिपी के अलवा और कुछ भी नहीं है भांगर की किला इंडिया के हांटेट प्लेज में से सबसे उपर आता है दिन में तो एक टूरिस्ट प्लेज है लेकिन रात में तो एक भूतिया जगा बांजाता है यह तक की आर्किलोजिकल सार्वे अप इंडिया इस केला की कुछ दूर बाद एक बोट राखा है यह पार लिखा है कि सांसेट के बाद और सानलाइस के पहले एह बार आना खतरनक हो सकता है भारत का एक लोता जगा है जिसको इंडिया गवर्मेंट ने वांटेट प्लेज गुशित किया यह माना जाता है कि सांसेट की बाद जो भी इस केले में जाएगा वो कभी बबस नहीं आएगा यहा का अस्तानियों लोगों का कहना है कि रास में एह इया से आजीव गड़ी आवाज आते हैं कभी पायल की आवाजे और नास में गाने की आवाजे आते हैं लोगों के हिसाब से यहापर और्तों की चिल्नाने और रोने की आवाजे आती हैं। उस लोगों ने तो आपने आखों से देखा कि कोई अड़ात और पार्फुम की बोतल लेके इस महल में घूम रहा है। और इसी समाई उस महल से आजिप सी खुजबू आती है। यहापा कहाणी यह है कि यहापर एक राणी रहती थी जिसका नाम है राणी रत्नावोती। राणी रत्नावोती उस समाई सबसे सुन्दर राणी में से एक थी। जब राणी की उमर 18 साल हुई तब बहुत राजाओं ने राणी से साधी करने की इच्छा जाता ही। इसमें से एक कला जदुगर भी था जो बहुत बुरा अदमी था। उसे पाता था रानी के साथ उसका साधी नहीं हो सकता था। फिर भी ओ रानी को दिल से बहुत चाहता था। ओ रानी को पाने के लिए खुच भी कर सकता था। एक दिन जब रानी का दासी बाजर में पार्फियूम देने गया तब उस कला जादुगर ने उस पार्फियूम में एक कला जादु कर दिया लेकिन रानी को इस बारे में पाता चल गया और उस पार्फियूम को एक पत्थर के उपर फेक दिया जिससे जादू का उल्टा असर पड़ गया और उप अथर और पहाड से गिरते हुए उस जादुगार की उपर पड़ा और जादुगार मरते हुए श्राब दे गया कि यह भानगार एक दिन इन तभाब हो जाएगा और इस से एक साल बाद मोगल ने यहापड हमला कर दिया औ पर इस वीडियो से एही पाता चलता है कि रानी बहुत आहंकरी थी आपनी सुन्दर ता कर लेगा इसलिए ए बड़िना हुआ